SriLanka उन प्रारंभिक देशों में है जहां पर सबसे पहले बौद्ध धर्म फैला। बौद्ध धर्म की तृतीय संगति के बाद सम्राट अशोक के पुत्र mahendra और बेटी sanghmitta बौद्ध धर्म का संदेश लेकर SriLanka गए थे। वे अपने साथ बोधि वृक्ष की शाखा भी लेकर गए थे, जहां उसे रोपा गया। जिस समय सम्राट अशोक के पुत्र और पुत्री SriLanka गए थे, उस समय वहां के राजा Devanampiya Tissa थे। Devanampiya Tissa बौद्ध धर्म के सिद्धांतों से प्रभावित हुए और वे बौद्ध धर्म में दीक्षित हो गए। पांचवी सदी में buddha ghosh नामक बौद्ध भिक्षु SriLanka गए। वहाँ बौद्ध धर्म के प्रसार में उनकी बड़ी भूमिका रही। buddha ghosh का जन्म गया के निकट हुआ था। वे राजा महानामन, जिनका शासनकाल 409 से 31 ईस्वी तक था, के शासनकाल में SriLanka गए थे। बौद्ध धर्म के विकास में buddha ghosh का सबसे बड़ा योगदान त्रिपिटकों के प्रायः सभी ग्रंथों पर विद्वतापूर्ण टीकाएं हैं। बौद्ध धर्म के साथ साथ बौद्ध कला भी SriLanka पहुंची। SriLanka की चित्रकला का सबसे सुंदर नमूना sigiriya गुफा vihar में मिलता है। वर्मा भारत की पूर्वी सीमा से सटा हुआ देश है। अब इसका नाम Myanmar है। वहाँ बौद्ध धर्म की प्रधानता है। बर्मा में बौद्ध धर्म का प्रवेश तीसरी सदी ईसा पूर्व में मौर्य सम्राट अशोक के काल में हुआ। पाँचवीं सदी में बौद्ध दार्शनिक buddha ghosh पाली पुस्तकें लेकर थातोन गए थे। अशोक के समय में वर्मा स्वर्ण भूमि के नाम से चर्चित था। बौद्ध साहित्य के अनुसार अशोक ने सोन तथा उत्तरा नामक बौद्ध भिक्षुओं को धर्म प्रचार हेतु बर्मा भेजा था। राहुल सांकृत्यायन ने लिखा है कि दक्षिण बर्मा में पाँचवीं छठी सदी में बौद्ध धर्म के होने के संबंध में पुरातात्विक सामग्री मिलती है। वर्तमान प्रोम से पाँच मील दक्षिण प्यू जाति की प्राचीन राजधानी श्री क्षेत्र का ध्वंसावशेष हमावजा में वर्तमान विद्यमान है। हमावजा के समीप के एक गांव में दो स्वर्ण पत्र अभिलेख मिले हैं, जिनमें दक्षिण की चौथी पाँचवीं सदी की कदम्ब लिपि और पाली भाषा में बुद्ध वचन उत्कीर्ण हैं। ग्यारहवीं सदी में सीन अरहन हुए। वे त्रिपिटक के ज्ञानी थे। उन्होंने पगान के राजा अनुरुद्ध के धम्म प्रेम की बात सुनी थी। एक दिन शिन अरहन को लोग राजा अनुरुद्ध के पास ले गए। सिन अरहन के प्रभाव तथा राजा अनुरुद्ध के उत्साह से बौद्ध धर्म वर्मा में बर्मा में दावाग्नि की तरह फैलने लगी। बर्मा में पगान ग्यारहवीं से तेरहवीं सदी तक बौद्ध संस्कृति का महान केंद्र बना रहा। यह श्रेय वहाँ के प्रतापी राजा अनुरुद्ध को जाता है। राजा अनुरुद्ध ने ही खेजेगोन पैगोडा का निर्माण कराया था। राजा अनिरुद्ध अनुरुद्ध ने पाली भाषा को विकसित किया तथा अनेक बौद्ध ग्रंथों का पाली भाषा में अनुवाद कराया।